देश में आज कल हर दिन किसी ना किसी स्टुडेंट के आत्महत्या के खबरे अख़वारों में सुर्ख्यां बटोरती रही है। यूँ तो राजस्तान का कोटा शेहर स्टुडेंट्स के आत्महत्या को लेकर काफी बदनाम है। लेकिन आकड़े कुछ और ही बताते हैं, एक नई रिपोर्ट के मुताबिक राजस्तान नहीं, बलकि महराष्ट्रा से विध्यार्टियों के आत्महत्या की खबरे सबसे ज़्यादा आ रही हैं, यानि सुसाइड के मामलों में महराष्ट्रा पहले नंबर पर है, खेर गैर ला आत्महत्याओं की मामलों में दो परतिश्रत की बढ़ोतरी हुई है, इस मामले में महराष्ट्रा राजस्तान से भी आगे निकल चुका है, एंसे आरबी के आकड़े पुलिस की ओर से दर्ज की गई प्रात्मी की रिपोर्ट पराधारित हैं, इन में से छात्रों के आत्महत की मामले बढ़ रहे हैं, जन संक्या व्रिधी दर से भी तेजी से बढ़ रहे हैं आत्महत्या की केस, हर साल आत्महत्या करने वालों की दर 2 परतिश्रत का इजाफा इसमें देखा जा रहा है, 2022 में आत्महत्या करने वाले कुल चात्रों में 53 परतिश्रत लड़के शामिल थ पर है हाला कि राजस्तान के कोटा को काफी बदनाम माना गया था इस चीज में कि आत्मा हत्याएं छात्रों की सबसे जादा वहीं होती है क्योंकि कोचिंग हब रहा है राजस्तान का कोटा और लेकिन आप जो आकड़े सामने आए हैं वो काफी संसनी खेज खुला से करते नज पर है महाराष्ट्रा इसमें सबसे आगे माना जारा है फिलहाल चलिए आब आपको बताते हैं कि किस राज्य में कितने सुसाइड हुए हैं महाराष्ट्रा में 1764 मामले सामने आए तमिलनाडू में 1416 मामले सामने आए तो में मद्यापरदेश में सुसाइड के 1340 मामले सामने आए उतरपरदेश के अगर बात करें तो यहाँ पर 1060 मामले सुसाइड के सामने आए जारखंड में 824 मामले सामने आए सोची जरह यह आकड़े जहां पर छात्रों ने आत्महत्या की है और यह आकड़े काफी हैरान कर देने वाले हैं महाराश्ट्रों इसमें सबसे उपर बताये जा रहा है और यह दर जो है वो लगातार बढ़ती जा रही है पढ़ाई के टेंशन या फिर पेरेंस का प्रेशर कारण दो ही जिसके वज़े से यह चात्र मौत की तरफ ज़्यादा जाना प्रिफर करते हैं मौलिटन में अब वक्त चला एक छोटे सब्रेक का खबरों का सलसला लगातार जारी रहेगा आप देखते हैं इंडिया न्यूज